नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। दोस्तों, जनरल साइंस यानी कि सामान्य विज्ञान की मोस्ट इंपॉर्टेंट 500 क्वेश्चन की सीरीज हमने स्टार्ट कर दी है। पहला भाग हम बना चुके हैं, ये हमारी 500 Question Series का सेकंड पार्ट है। इस पार्ट में हमने 25 क्वेश्चन को सिलेक्ट किया है और ये जो 25 क्वेश्चन है ना दोस्तों, ये काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम वही क्वेश्चन सेलेक्ट करते हैं जो आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो और परीक्षा में बार बार पूछे गए हों। और इन 25 क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में हल करते हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें। चलिए शुरू कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है, क्योंकि 25 क्वेश्चन हम पहले पार्ट में कवर कर चुके हैं, तो देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 26। गाय के दूध का पीला सफ़ेद रंग किस प्रोटीन की उपस्थिति के कारण होता है? तो दोस्तों, जितने भी क्वेश्चंस वीडियो में लाया हूँ ना, यदि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर लगा सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तो जो गाय का दूध है इसका रंग पीला सफ़ेद कैरोटीन के साथ में कैसीन प्रोटीन की उपस्थिति के कारण होता है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन जो है अलग अलग भी पूछा जाता है। किस प्रकार से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि दूध का रंग पीला होता है किस प्रोटीन के कारण? तो दूध में कैरोटीन प्रोटीन होता है, इसलिए इसका रंग कैसा होता है? पीला होता है। क्वेश्चन इस प्रकार से भी बन सकता है कि गाय के या फिर दूध का रंग सफ़ेद होता है किस प्रोटीन की उपस्थिति के कारण? तो आपको कैसीन लगाना है, ठीक है। कैसीन के कारण यहाँ पर पूछा गया है पीला सफ़ेद, तो पहले पीला सफ़ेद होता है कैरोटीन के साथ में कैसीन प्रोटीन की उपस्थिति के कारण, ठीक है। और आपको याद रखना है कि जो गाय का दूध है ना, इसमें वसा की मात्रा कितनी होती है? तो इसमें साढ़े तीन से लगाकर चार परसेंट तक वसा की मात्रा होती है। और भैंस के दूध में वसा की मात्रा होती है ज़्यादा, कितनी होती है? सात दशमलव दो परसेंट वसा की मात्रा होती है भैंस के दूध में, ठीक है। तो दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो, क्वेश्चन पसंद आ रहे हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं दस हज़ार लाइक का। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमआरआई मशीन में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों, जो एमआरआई मशीन है ना, इसमें चुंबकीय तरंगों का प्रयोग किया जाता है। चुंबकीय तरंगें यानी कि मैग्नेटिक वेव्स का यूज़ किया जाता है एमआरआई मशीन में, ठीक है। जो एमआरआई मशीन है ना, इसका फुल फॉर्म होता है मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। हिंदी में इसको क्या बोलते हैं? हिंदी में बोलते हैं चुंबकीय अनुनाद चित्रण, ठीक है। इसका यूज़ क्या होता है? तो इस मशीन के माध्यम से मानव शरीर के आंतरिक अंगों का परीक्षण किया जाता है। देखिए यहाँ पर जो नंबर सी पे लिखा है पराश्रव्य तरंगें, तो इसको इंग्लिश में बोलते हैं अल्ट्रासोनिक वेव्स। इनका यूज़ कहाँ पर होता है? तो जो सोनोग्राफी होती है ना, तो सोनोग्राफी में अल्ट्रासोनिक वेव्स का यूज़ किया जाता है। और जो एक्स किरणें हैं यानी कि एक्स वेव्स हैं, इनका यूज़ कहाँ पर होता है? तो जो सिटी स्कैन होती है वहाँ पर हम एक्स किरणों का प्रयोग करते हैं।
आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैसों का दाब मापने वाला यंत्र कौन सा है? तो गैसों का जो दाब है ये मैनोमीटर के माध्यम से मापते हैं। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ नंबर ए पे लिखा है पायरोमीटर। तो पायरोमीटर का यूज़ कहाँ पर करते हैं? तो जो हाई टेम्परेचर है, उच्च ताप, उच्च ताप को मापने के लिए पायरोमीटर का यूज़ किया जाता है। बी पे लिखा है रडार। रडार जो रडार है इसका यूज़ हम कहाँ पर करते हैं? तो जो वायुयान है उनकी दिशा एवं गति को मापने के लिए रडार का यूज़ किया जाता है। और ग्रेविमीटर का यूज़ कहाँ पर किया जाता है? तो पानी के अंदर तेल की उपस्थिति का पता लगाने के लिए ग्रेविमीटर का यूज़ किया जाता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि वीडियो के लास्ट में हमने रिवीजन सीरीज रखी है, जिससे मैं क्या करूंगा कि इन सभी क्वेश्चन का एक बार फटाफट से रिवीजन करवाऊंगा। मेरी कोशिश यही है कि सारे के सारे क्वेश्चन आपको इसी वीडियो में याद हो जाएं, एक ही बार में याद हो जाएं। नंबर उनतीस क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार पूछा जाता है। ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या है? तो ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम है कैल्शियम हाइपोक्लोराइड, ठीक है। तो एक सूत्र है, ये भी पता होना चाहिए। तो ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र होता है C A C L O two, ठीक है। तो ये रासायनिक सूत्र भी आपको याद रखना है। और दोस्तों क्वेश्चन का लेवल देख के आप समझ पा रहे होंगे कि क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही आपको सॉल्व कर पाता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेनिसिलिन किससे प्राप्त होता है? तो ये जो पेनिसिलिन है ना दोस्तों, ये फफूंद यानी कि फंगस से प्राप्त होता है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। फफूंद को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? फंगस, और फंगस से ही पेनिसिलिन प्राप्त होता है। जो पेनिसिलिन है ना दोस्तों, इसको एंटीबायोटिक मेडिसिन यानी कि प्रतिजैविक दवा कहा जाता है। और क्वेश्चन पूछा जाता है कि पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, ठीक है। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी। कब की थी? 1928 में की थी, ठीक है। और पेनिसिलिन की खोज के लिए इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला था। किसको? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग को पेनिसिलिन खोज के लिए नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पौधे का वैज्ञानिक नाम सालोनम ट्यूबरोसम है? तो सालोनम ट्यूबरोसम वैज्ञानिक नाम है आलू का। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। आलू से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि आलू तना का उदाहरण है कि फूल का उदाहरण है, किस चीज़ का उदाहरण है? तो जो आलू है ना, ये तने का उदाहरण है, ठीक है। तने में भी ये भूमिगत तने का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृक्ष की आयु का निर्धारण किसके आधार पर किया जाता है? तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो वृक्ष की आयु का निर्धारण किया जाता है विकास वलय के माध्यम से। विकास वलय को हम बोलते हैं ग्रोथ रिंग, और इसी के माध्यम से किसी भी वृक्ष की आयु का निर्धारण करते हैं। डायग्राम में आप देख पा रहे होंगे, जब भी पेड़ को काटते हैं तो इस प्रकार से जो रिंग बनी होती है, ठीक है, इनको हम बोलते हैं विकास वलय या फिर ग्रोथ रिंग, ठीक है। तो याद रखेंगे, अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन हार्स पावर में कितने वाट होते हैं? तो वन हार्स पावर यानी कि एक अश्व शक्ति में सात सौ छियालीस वाट होते हैं। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। जो हार्स पावर है ना दोस्तों, इससे पावर को मापते हैं, यानी कि हार्स पावर जो है पावर को मापने की इकाई है। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि हार्स पावर का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? तो हार्स पावर का सबसे पहले प्रयोग किया था जेम्स वाट ने। तो ये भी आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवाओं में कौन सी ऊर्जा होती है? तो हवाओं में ओनली काइनेटिक एनर्जी होती है, यानी कि केवल गतिज ऊर्जा होती है, ठीक है। हवाओं में केवल गतिज ऊर्जा होती है, लेकिन इस गतिज ऊर्जा को हम यांत्रिक और विद्युत ऊर्जा में बदल सकते हैं कई यंत्रों का प्रयोग करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन कैंसर के उपचार में प्रयोग होता है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो कैंसर के उपचार में प्रयोग होता है विटामिन बी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए यहाँ पर थोड़ा कन्फ्यूजन बनता है, एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि एंटी कैंसर विटामिन किसे कहा जाता है, ठीक है। तो एंटी कैंसर विटामिन कहा जाता है विटामिन ए को, लेकिन कैंसर के उपचार में प्रयोग किया जाता है विटामिन बी, ठीक है। दोनों फैक्ट अलग अलग हैं और एक नंबर दिलाते हैं, इसलिए आपको याद भी रखना है, ठीक है। तो कैंसर के उपचार में किसका प्रयोग किया जाता है? विटामिन बी का किया जाता है। अब विटामिन बी का किया जाता है तो विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या होता है? तो विटामिन बी का रासायनिक नाम होता है थायमीन, और विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मानव शरीर में डिहाइड्रेशन किस पदार्थ की कमी के कारण होता है? तो डिहाइड्रेशन जो है ये जल यानी कि वाटर की कमी के कारण होता है। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए एक शब्द लिखा है डिहाइड्रेशन, है ना, तो डिहाइड्रेशन का नाम ही है, हिंदी में क्या बोलते हैं? निर्जलीकरण बोलते हैं, ठीक है। तो ये जल की कमी के कारण होता है। इसके कारण क्या होता है? तो सिरदर्द होगा, चिड़चिड़ापन या फिर उल्टी वगैरह होती हैं। और जो डिहाइड्रेशन है इसकी ज़्यादातर समस्या गर्मियों के दिनों में देखने के लिए मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौरमंडल का सबसे तीव्र या फिर सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो देखिए सौरमंडल का सबसे तीव्र, सबसे चमकीला या फिर सबसे ज़्यादा गर्म ग्रह पूछे तो कौन सा है? शुक्र है, ठीक है। लेकिन आपको याद रखना है एक फैक्ट जो कि कंफ्यूज करता है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि सौरमंडल का सबसे ज़्यादा तापांतर वाला ग्रह कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा तापांतर कहाँ पर है? बुध पर है। क्यों है? क्योंकि देखिए जो बुध है ना, ये सूर्य के सबसे पास में स्थित है, ठीक है, इसलिए इस पे जो ताप का अंतर होता है ये सबसे ज़्यादा होता है। तो ये कुछ फैक्ट जो है कंफ्यूज कर लेते हैं, एक बार याद कर लो, हमेशा के लिए याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं नंबर अड़तीस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? तो जो सिंदूर है इसका रासायनिक नाम है मर्क्यूरिक सल्फाइड। क्या नाम है? मर्क्यूरिक सल्फाइड जो है ये सिंदूर का रासायनिक नाम है। और इसका रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसका रासायनिक सूत्र है एच जी एस। क्या है? एच जी एस जो है ये मर्क्यूरिक सल्फाइड का रासायनिक सूत्र है, या फिर सिंदूर का रासायनिक सूत्र भी हम इसको बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लकड़ी के टुकड़े को पानी के नीचे पकड़कर रखने पर उस पर कितना उत्प्लावन बल लगेगा? तो जो उत्प्लावन बल है ना, ये उस लकड़ी के भार के बराबर लगेगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सी हो जाएगा। इस क्वेश्चन को समझने की ज़रूरत है। उससे पहले हम समझ लेते हैं कि उत्प्लावन बल होता क्या है। देखिए, किसी तरल में आंशिक या फिर पूर्ण रूप से डूबी किसी वस्तु पर ऊपर की ओर लगने वाले बल को उत्प्लावन बल कहते हैं। कैसे? ये कोई तरल भरा हुआ है, ये पानी भरा हुआ है और उसमें एक वस्तु डूबी हुई है, ये वस्तु है, ये डूबी हुई है।
तो जो वस्तु डूबी हुई है उसमें ऊपर की ओर कोई ना कोई तो बल लगेगा। ये वस्तु डूबी हुई है आंशिक रूप से, ठीक है, तो इस वस्तु को ऊपर की ओर जाने पर कोई बल तो लगेगा। ये यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये कोई एक बल लग रहा है, ठीक है, और इसी बल को हम क्या बोलेंगे, इसी बल को हम बोलेंगे उत्प्लावन बल। और ये जो बल है ये उस वस्तु के भार के बराबर लगता है, उस वस्तु के भार के बराबर लगता है, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त समूह यानी कि ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? तो रक्त समूह की खोज की थी कार्ल लैंडस्टीनर ने। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, कार्ल लैंडस्टीनर ने ब्लड ग्रुप की खोज की थी। कब की थी? 1901 में की थी, ठीक है। तो लैंडस्टीनर ने एक और खोज की थी, वो भी पूछी जाती है, जो आर एच फैक्टर है, ठीक है, आर एच फैक्टर की भी इन्होंने खोज की थी और इन्होंने आर एच फैक्टर की खोज की थी 1940 में, ठीक है। तो ये दो बातें हमें यहाँ से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर 41 क्वेश्चन, काफ़ी अच्छे लेवल का क्वेश्चन है। बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में निम्न में से किस बहुलक का प्रयोग किया जाता है? तो जो बुलेट प्रूफ जैकेट होती हैं इनको बनाने में पॉलीकार्बोनेट एक बहुलक है, पॉलीकार्बोनेट, इसी का यूज़ किया जाता है, ठीक है। देखिए पॉलीकार्बोनेट बहुलक के माध्यम से बुलेट प्रूफ जैकेट तो बनाते हैं, जो बुलेट प्रूफ कांच बनते हैं ये भी हम बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त में आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का अनुपात कितना है? यानी कि हमें आरबीसी अनुपात डब्ल्यूबीसी बताना है, तो ये अनुपात होता है 600 अनुपात एक। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, या फिर हम इस प्रकार से भी कर सकते हैं, बोल सकते हैं कि हमारे रक्त में जो आरबीसी पाई जाती हैं ये डब्ल्यूबीसी से 600 गुना ज़्यादा पाई जाती हैं। कितनी? 600 गुना ज़्यादा पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण गिरगिट रंग बदलता है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो गिरगिट रंग बदलता है वर्ण की लवक, या फिर हम इसको बोलते हैं क्रोमोटोफोर की उपस्थिति के कारण। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों ये जो गिरगिट है ना, ये रेप्टाइल वर्ग में आता है, ठीक है, रेप्टाइल वर्ग या फिर इसको हम बोलते हैं सरीसृप वर्ग, ठीक है। और सरीसृप वर्ग में जैसे सांप आते हैं, छिपकली, मगरमच्छ, मेंढक आदि आते हैं, और ये जो गिरगिट है ये भी रेप्टाइल वर्ग में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन शब्द किस वैज्ञानिक ने दिया था? तो ये विटामिन शब्द जो है ये सी फंक ने दिया था। इसको डायरेक्टली याद कर लें, ये पूछा जाता है, विटामिन शब्द दिया था सी फंक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप इसको बोल सकते हैं, निम्न में से कौन सी बकरी की नस्ल है? तो बकरी की नस्ल की हमें पहचान करना है, तो हम देख लेते हैं। जमुनापारी ये बकरी की नस्ल है, शेखावटी ये भी बकरी की नस्ल है, पर्वत बसर या फिर इसको पर्वत बसरी भी बोलते हैं, तो ये भी बकरी की नस्ल है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट हैं, बकरी की नस्लें हैं, इनको याद रखेंगे। डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयुक्त तीनों। देखिए बात हुई है बकरी की, तो बकरी के संबंध में छोटे-छोटे से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि पूछा जाता है कि गरीब की गाय किसको कहते हैं, तो गरीब की गाय कहते हैं बकरी को, ठीक है। दूसरा पूछा जाता है कि रेगिस्तान का फ्रिज किसको कहा जाता है, ठीक है, तो रेगिस्तान का फ्रिज भी बकरी को कहा जाता है। और एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि बकरी के मांस को क्या कहते हैं, तो जो बकरी का मांस होता है ना, इसको चेवण कहते हैं। क्या कहते हैं? चेवण कहते हैं बकरी के मांस को।
इसी क्रम में एक और क्वेश्चन बनता है, विदेशी बकरी की नस्ल के संबंध में क्वेश्चन बनता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदेशी बकरी की नस्ल की पहचान कीजिए। तो देखिए विदेशी बकरी की नस्लें कौन कौन सी हैं? डोगनबर्ग हैं, अल्पाइन हैं, बलूची हैं। देखिए नस्लें तो बहुत सारी हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने वो नस्लें रखी हैं जो कि परीक्षा में पूछी जाती हैं। तो ये तीनों नस्लें जो हैं ये विदेशी बकरी की हैं, लेकिन हमको ये याद रखना है कि कौन सी नस्ल किस देश में पाई जाती है। तो ये टोगनबर्ग है ना, ये स्विट्ज़रलैंड में पाई जाती है। कहाँ पर? ये स्विट्ज़रलैंड में पाई जाती है, ठीक है। और जो अल्पाइन है ये कहाँ पर पाई जाती है? तो ये भी स्विट्ज़रलैंड में पाई जाती है, ठीक है। और जो सी पे लिखा है बलूची, ये कहाँ पर पाई जाती है? तो देखिए नाम से ही हम याद कर पा रहे होंगे, बलूची यानी कि बलाचिस्तान। जो बलूचिस्तान है ना, ये बलूची वहाँ पर पाई जाती है। और बलूचिस्तान कहाँ पर पड़ता है? तो ये पाकिस्तान में है, ठीक है। तो ये तीन नस्लें हमें याद रखना है, और कौन सी नस्ल कहाँ पर पाई जाती है ये भी हमें याद रखना है, क्योंकि क्वेश्चन यदि एग्जामिनर आपको फंसाएगा तो ये पूछ लेगा कि ये बकरी की कौन सी नस्ल किस देश में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर सैंतालीस क्वेश्चन है, प्रकाश का रंग निर्धारण होता है। तो प्रकाश का जो रंग निर्धारण होता है ये तरंग दैर्ध्य के माध्यम से होता है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? तो लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है, और सबसे जो कम है वो तरंग दैर्ध्य होता है बैंगनी रंग का, ठीक है। तो ये दो एक्स्ट्रा फैक्ट याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बल के कारण कोई उपग्रह पृथ्वी के चक्कर लगाता है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो कोई उपग्रह पृथ्वी के चक्कर लगाता है केंद्राभिमुख बल के कारण, इसको सेंट्रीपेटल फोर्स भी बोलते हैं। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए आपको समझना होगा और डायग्राम के माध्यम से मैं समझा देता हूं ताकि आपको आसानी से याद हो जाए। जब कोई वस्तु वृत्तीय मार्ग में गति करती है, इस प्रकार से कोई वस्तु गति कर रही है और उस वस्तु पर केंद्र की तरफ कोई बल लगता है तो उसको हम बोलते हैं केंद्राभिमुख बल, यानी कि सेंट्रीपेटल फोर्स, ठीक है। और देखिए यदि इस बल का अभाव है ना तो कोई वस्तु वृत्तीय मार्ग में गति नहीं कर सकती, ठीक है। अब इस इसी के क्रम में आपको अपकेंद्री बल भी समझ लेना होगा, क्योंकि ये भी पूछा जाता है। तो अपकेंद्री बल जो है ये केंद्राभिमुख बल के बल के जस्ट अपोजिट होता है, ठीक है। अपोजिट होता है यानी कि कोई वस्तु यदि वृत्तीय मार्ग में चल रही है, ठीक है, और उस पर कोई जो बल है ये केंद्र से बाहर की ओर लग रहा है, केंद्र से बाहर की ओर यदि कोई बल लग रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे, इसको अपकेंद्री बल बोलेंगे, ठीक है। और अपकेंद्री बल का क्वेश्चन पूछा जाता है कि दूध से मक्खन बनाने में कौन सा बल लगता है, तो ये लगता है अपकेंद्री बल, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। मैंने कोशिश तो यही की है कि आपको समझ में आ जाए। और अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? तो जल में घुलनशील कौन सा विटामिन है? तो देखिए विटामिन बी और सी जो हैं ये जल में घुलनशील हैं। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए।
जो विटामिन है ना, इनका वर्गीकरण दो प्रकार से किया गया है। विटामिनों का वर्गीकरण दो प्रकार से किया गया है, एक जल में घुलनशील विटामिन और दूसरा वसा में घुलनशील विटामिन। तो जल में घुलनशील विटामिन दो हैं, कौन कौन से? बी और सी। और वसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन से हैं? ए डी ई के। ए डी ई के विटामिन जो हैं ये वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं। नंबर पचास क्वेश्चन है, मानव के किस अंग में रक्त नहीं पाया जाता? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए एक्चुअल में क्या है कि हमारे शरीर में आंख में एक भाग होता है कॉर्निया जिसको हम बोलते हैं, इसमें रक्त नहीं पाया जाता। अब सवाल ये है कि इसमें रक्त नहीं पाया जाता तो ये काम कैसे करता है? देखिए जो कॉर्निया है ना, ये वातावरण के संपर्क में होता है, जिससे कॉर्निया को रक्त ना मिलने पर भी ऑक्सीजन मिलती रहती है और ये काम करता रहता है। ठीक है, एक और क्वेश्चन बनता है कि जब भी हम नेत्रदान करते हैं तो आंख के कौन से भाग को दान करते हैं? तो इसी कॉर्निया को दान करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे पचास क्वेश्चन हो गए हैं, पच्चीस क्वेश्चन हमने पहले वीडियो में देख लिए थे और 25 क्वेश्चन हमने इस वीडियो में देख लिए हैं। तो यदि आपने पुराना वीडियो नहीं देखा तो वो देखें। हम फटाफट से क्विक रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपको सभी क्वेश्चन याद हो जाएं। नंबर 26 क्वेश्चन हमने पूछा था, गाय का दूध पीला सफ़ेद रंग किस प्रोटीन के कारण होता है? तो गाय का जो दूध है ये पीला सफ़ेद होता है किस प्रोटीन की उपस्थिति के कारण? तो कैसीन के साथ में कैरोटीन की उपस्थिति के कारण गाय का दूध जो है ये पीला सफ़ेद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमआरआई मशीन में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो जो एमआरआई मशीन है ना, इसमें चुंबकीय तरंग है यानी कि मैग्नेटिक वेव्स का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, गैसों का दाब मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? तो गैसों का दाब हम किससे मापते हैं? मैनोमीटर के माध्यम से मापते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या है? तो ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम था कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। ठीक है, और रासायनिक सूत्र क्या था? C A C L O two जो है इसका रासायनिक सूत्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, पेनिसिलिन किससे प्राप्त होती है? तो जो पेनिसिलिन है ना, ये फफूंद यानी कि फंगस से प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, किस पौधे का वैज्ञानिक नाम सालोनम ट्यूबरोसम है? तो आलू का वैज्ञानिक नाम क्या है? सालोनम ट्यूबरोसम। नेक्स्ट क्वेश्चन था, वृक्ष की आयु का निर्धारण किसके आधार पर किया जाता है? तो वृक्ष की आयु का निर्धारण हम करते हैं विकास वलय यानी कि ग्रोथ रिंग के माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन था, एक हार्स पावर में कितने वाट होते हैं? तो एक हार्स पावर में सात सौ छियालीस वाट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, हवा में कौन सी ऊर्जा होती है? तो जो हवाएं हैं इसमें केवल गतिज यानी कि ओनली काइनेटिक एनर्जी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर पैंतीस क्वेश्चन था, निम्न में से कौन सा विटामिन कैंसर के उपचार में प्रयोग होता है? तो कैंसर के उपचार में विटामिन बी का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन, मानव शरीर में डिहाइड्रेशन किस पदार्थ की कमी के कारण होता है? तो ये जो डिहाइड्रेशन है ना, ये जल यानी कि वाटर की कमी के कारण होता है।
अगला क्वेश्चन था, सौर मंडल का सबसे तीव्र यानी कि सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? तो सिंदूर का रासायनिक नाम होता है मर्क्यूरिक सल्फाइड, ठीक है। और रासायनिक सूत्र क्या होता है? एच जी एस जो है इसका रासायनिक सूत्र होता है। अगला क्वेश्चन था, एक लकड़ी के टुकड़े को पानी के नीचे पकड़कर रखने पर उस पर कितना उत्प्लावन बल लगेगा? तो उस पर उस लकड़ी के भार के बराबर उत्प्लावन बल लगेगा। अगला क्वेश्चन था, रक्त समूह यानी कि ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? तो रक्त समूह की खोज की थी कार्ल लैंडस्टीनर ने। कार्ल लैंडस्टीनर ने जो है ये रक्त समूह की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में किस बहुलक का प्रयोग किया जाता है? तो जो बुलेट प्रूफ जैकेट बनाई जाती हैं इसमें पॉलीकार्बोनेट जो बहुलक है इसका प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन था, रक्त में आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का अनुपात कितना होता है? तो आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का अनुपात होता है 600 अनुपात एक। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण गिरगिट रंग बदलता है? तो गिरगिट रंग बदलता है वर्ण की लवक की उपस्थिति के कारण। अगला क्वेश्चन था, विटामिन शब्द का किसने दिया? तो जो विटामिन शब्द है ना ये सी फंक ने दिया था। किसने? सी फंक ने विटामिन शब्द दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी बकरी की नस्ल है? तो बकरी की मैंने आपको तीन नस्लें बताई थी, जमुनापारी, शेखावटी और पर्वत बसर या फिर पर्वत बसरी। तो ये उपयुक्त तीनों नस्लें जो हैं ये बकरी की हैं। अगला क्वेश्चन में मैंने विदेशी बकरियों की तीन नस्लें बताई थी, कौन कौन सी? एक तो टोगेनबर्ग, दूसरी अल्पाइन और तीसरी बलूची। तो ये तीनों नस्लें जो हैं ये विदेशी बकरियों की हैं, ये पूछी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने पूछा था, प्रकाश का रंग निर्धारण कैसे होता है? तो तरंग दैर्ध्य के माध्यम से प्रकाश के रंग का निर्धारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बल के कारण कोई उपग्रह पृथ्वी के चक्कर लगाता रहता है? तो कोई उपग्रह पृथ्वी के चक्कर लगाता रहता है केंद्राभिमुख बल के कारण, इसको हम सेंट्रीपेटल फोर्स भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील होता है? तो जल में घुलनशील विटामिन होते हैं दो, विटामिन बी और विटामिन सी। अगला क्वेश्चन था, मानव शरीर के किस अंग में रक्त नहीं पाया जाता? तो ये कार्निया है, इसमें रक्त नहीं पाया जाता और ये कार्निया जो है ये मानव शरीर की आंख का भाग होता है। अब आपके लिए दोस्तों चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं हमारे प्रीवियस वीडियो से। तो क्वेश्चन है, बिल्ली, शेर और टाइगर तीनों में गुणसूत्रों की संख्या आपको बताना है। बिल्ली, शेर और टाइगर तीनों में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर करें और इस वीडियो को अपने स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा लें। और दोस्तों यदि आपने हमारा पुराना वीडियो नहीं देखा है पहला भाग तो उसको भी देख लें। और ये हमारे वीडियो का दूसरा जो 500 क्वेश्चन सीरीज चल रही है ना इंपॉर्टेंट साइंस की, उसका दूसरा भाग है। और आप कोई भी भाग देख रहे हो, यदि आपको पूरी सीरीज़ देखना है ना तो आप डिस्क्रिप्शन से ये सीरीज़ प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।